स्री शिवाई नमस्तुब्यम दर्शको कैसे हो आज आगरते हैं कि आप सब स्वस्त एम्स राक्चित होंगे दोस्तों गुरु पूर्णीमा जो के आज 13 जुलाई को पढ़ी है दोस्तों गुरु पूर्णीमा का विशेश महतो बताया गया है इसी परकार आज गुरु पूर्णीमा की रात्री में यानि की संध्या के समय परदोस के समय आप लोगों को एक अचु कुपाई करना है आप लोगों को मातर रात में सोने से पहले तक्ये के नीचे आप लोगों को एक ऐसी चीज रख लेनी है जिसे रखने मातर से आपके जीवन में आ रही सभी परकार की धनक्स को लेकर जो भी रुकावटे हैं वे दूर हो सके तो आप लोगों को दोस्तों किस परकार से सचु कुपाई को करना है वो इस वीडियो के महद्य हम से बताएंगे लेकिन अभी तक आप लोगों ने आपके अपने यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही चैनल को सब्सक्राइब कर लिजए और वीडियो की पैरा सलाइग आउशे करे हर बार की तरह कोमेंट में स्री शिवाय नमस्तु भी हम आउशे लिखे हैं तो दोस्तों आप लोगों को मातरे एक छोटा सा चुक उपाई करना है आज गुरू पूरी मा की रात्री में दोस्तों आज रात्री में जब आप लोग अपने हाथ मूँ सब यानि की जो पाच अंग होते हैं उनको दोकर जब आप सोने लगो तो आप लोगों को पाच काली मिर्च की दाने लेने हैं और पाच काली मिर्च की दाने लेकर आप लोगों को मातलक्षमी का इसमन करकर और आठ बार श्री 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 बोलकर आप लोगों को उस तक्की अब जो आप सो रहे हैं उनके तक्ये की नीचे रख कर आप लोगों को सो जाना है सवेरे उठकर उन पाच काले मिर्च की दानों को अपने सारे घर में गुमा कर और उनमें से एक दाना उठा कर अपने घर की तीजोरी में रख देना है बाकी की जो चार दाने हैं उनको आपकी घर में तुलसी का पोदा हो तो उसकी जड़ में आप लोगों को दबा देना है इतना सा कारिय कने मातर से धन को लेकर जो समश्या होगी वैं दूर होगी इस पर कारी सचु को पाई को अवश्य करें